अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए झाल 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 झाले हैं! मोर्या! झाल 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 मुझे बता के क्या फाइदा मेरी फूलन दे लेट होगी ना तुम मेरे प्यार का तो नहीं पता लेगिन मेरे इस से की मार तु जरूर खाएगा थे नहीं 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 निकलते हैं अचाए लोज़र बाई बाई वो शिट तेरी सारी सारी साप माफ करना वो साइकल वला गे दा साप ठीके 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 जाओ ठीके ठीके जाओ सारी अ र E य जाम पोसी इंट इन आवसे चूमने उन्हयाब नामाजीज अश्यूजिए अनिलिशे ने ईने शूमने इंट राफ तर फिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् me इस्प बस्पेंग इस अब्च्ट्ट्ट्ट नेस अवेग्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोच्ट देश्डेंद अजुके कर दो अप्रह ब्लेट धिस्ट जार कि अिख्ट जुट्ट सब्सक्राइब और उली और उली अबश्या करूब दोली यहीं अजिए कर दो दो है? जाली है जायोज़गा जाली है जाली है जाली सिरी कर दो में अधे गलतनी अधे किला टेंट थेंक्यू गुद मॉर्णी मैम मैम आज बहुत अच्छी लग रही है आप कानदी वली थर्ड जोन की रिपोर्ट तियार है मैम और फोर्थ और फिफ्थ की बस भी बीस मेंनों तियार हो जाएगी अच्छी प्रांच से रिपोर्ट लेट आई वर्ना मैं तो पहले ही खत्र श्री सर तुम से मिलना चाहते हैं सर कौन सर मैम ए कॉलिंग के ओनर मिस्टर रंधावा मैम मिस्टर रंधावा मुझसे शाम को आर्ट बजे यहां पहुँच जाना मिस्टर रंधावा अल्रेडी आट सिंदगिया दाओ पर लग गई है अब एक और I think we should stop this I agree, Jai Raj यार अगर हमारा काम होना होता तो अब तक हो चुका होता मी का कमिशनर I should save lights और यहां Okay No problem But don't you think जब कोई बड़ा काम किया जाता है तो उसे पूरा करने में छोटी मोटी गुर्बानिया देनी पड़ती है दुनिया में सबसे मुश्किल काम किया है किसी काम के लिए कुर्बानी देना नहीं किसी काम के लिए किसी दूसरे से कुर्बानी दिल्वाना tension anyways I agree eight times we have not been successful and she is our ninth option but shree is not just the ninth option he is a last option So let's meet Shree, the last option Shreeenah, Shreeenah Jaiswani, Mr. Randhawa's business manager You work in our e-callings, right? Yes, I am a malar, as an accountant And if I am not mistaken, you have joined now 12 days, today is my 13th And how much do you get there? Yes, 2700 And where did you work from before? Stepping stone, it's a small finance company And how much did you get there? Yes, 6500 See that's the big difference between us and the others Where 12,700 and where 6,500 We know who is capable, who deserves it And you, you deserve a lot, Shreeenah You deserve a 4BHK Bandram, from the company You deserve a BMW From the company From the company From the company A post like Air Calling Mumbai Head An annual package of 70 to 80 lakhs And all of this And all of this Are you going to meet, Shreeenah? Yes, ma'am Yes, ma'am Shreeenah Shreeenah Many people, in this They are going to get They are going to meet They will not know They will meet And you वह बहुत कुछ मिल सकता है because you are the chosen one 10,000,000 यह तुम्हारी परली इंस्टॉल्मेंट है दो दिन बाद तुम्हें 10,000,000 और मिलेंगे और उसके बाद वो डील जो शीना ने तुम्हें अभी बताई सर, मुझे करना क्या है? कुछ खास नहीं बस अपनी जिन्दगी के 12 घंटे हमें देने उन 12 घंटों के तुम्हें 20,000,000 रुपे मिलेंगे आज 7 तारिके नव तारिको 7 बज़े सुबह आना 12 घंटे देना और 10,000,000 और ले जाना क्लियर? 12 घंटों में मुझे क्या करना है? बेबी सिटिंग जी श्रीग अगर 12 घंटों के लिए तुम्हें 20,000,000 रुपे मिल रहे हैं तो यकिनान काम कुछ ऐसा होगा जो बताया नहीं जा सकता काम ना गलत है ना बुरा लेकिन बड़ा है बहुत बड़ा इतना बड़ा कि तुम इस दील के बारे में किसी को कुछ नहीं बता सकते किसी को भी नहीं ना यू तेक दिस बैग और आल सी ओन दे नाइन्थ सर्ब I can't यू नो श्री दुनिया में सबसे मुश्किल काम क्या है फ्री में पैसा आना नहीं फ्री में आया हुआ पैसा वापस देना ये बैग तुम अपने पास रखो अगर तुमारी विल पास स्ट्रॉंग है तो दो दिन बाद आओ और पैसे वापस दे दो अकाउंटन तुम रहोगे पर अगर ये पैसा तुम पर भाली पढ़ जाता तो दो दिन बाद आनो बारा गंटे देनो और दस लग आउन देजाने ओके? पर ये पर जो जो आएफ जो आपसे तुझे फोन कर रहा हूं? मैंने बनो गाटकों पर में हूँ यह पले रिदी को लड़का यह आगा है आई मुझे बी लेकर आगे है अ वो सब टिक एडिक मुझे सिर्फ बता तु का अब आरी श्री मुझे सुब बोला ना सुबहारी आथे सोनु, अले अला काईगा फॉनुवर अले अलेगा आई, दोज मिरिट भगता आता मुल्या कडशी लोका आले और पुर्णाची पुड़ी बोना रहेचाई को? कल्ड अले श्वी, सुन, सुबह बात करता है, ठीक है, अभी में जाती हू बैंड बजीगे मेरी कि वसुन्या युट अग्या, अग्या, अग्या श्रीबाई वो सेट बोला दिन मैने का पैसा मुझ मीटा होना से पहले कड़वा कर देता है या शुबू चाहिए तो पिने दे यार सेट को बोल अगले हफ़े क्लियर करता हूँ क्या श्री बाई वो सेट फोकर्ट की मेरी बेंड बजाएगा देखे नकी कर दो न ये ले और चाहिए उसके मुझ पे चिपका और बोल के उसका मुझ बंद रखे क्या श्री बाई सौके पते से कुछ होता है क्या चलना शुबू अब बाकी का अगले हफ़े करता हो न यार जाना ये सला इदर से मामो बनाता है वो उदर से गाली देता है ये बीच में फ़स गया हूँ तेरी तो चाचा क्या ख़बर शुक्रिया तो नो तो बस दो मिनेट सिर ज्रेशन करना यार शुक्रिया अगला ड्रेस चेंज यार ना ही नी तो तक अरे तो नाना है किसको रोज ड़ी तो आते पादे यार जाव जल्ली कर अग्ण तुला लाजना ये वाटत नमास्ते अंटी किते बेश्रमासरे तु उसे प्यार करता है ना तो शहर चड़ के भाग क्यो नी जाता है अरे आठ साल से मुंबई में है क्या उखाड़ा तुने मुंबई का बोल मुझे? मेरा रेशन वाला मुझे रेशन बाद में देता है लेकिन तेरे कर्जे के बार में पईले सुनाता है माइतिये? माइतिये का है माइतिये तुला? अरे कब समझेगा तु? हाँ, पच्चास साल के बाद मेरे पस मेरे पस बोलेगा अंटी ना मेरे से घर हुआ ना मेरे नोकरी ढूंड सका मैं तो भी करी बन गया और तब जाके मैं मेरे सोनु की शादी किसी लूले से लंगडे सी आद दो बच्चे के बापसे करा दूँगी यहाँ आई, और यहाँ है, काई सकाई सकाई तु? दु ऊटे आउ तु? आई सकाई सकाई तु? तु आए ठीस तु? पाइद हाँ हाँ? मी बोले हाँ, तु तु यहाँ लक्सत नाइ तु एका अंद आद आ तू मूर्खा, वां, अद तु किसू अगता है, बग्वागदा म essence पर्यां पजिकां एंधे श। परिक्तर सकते दो सकते हैं? तूर्ण के मुलिट सकते हैं और रॉषल को वस्टर हा आगले सकते है!? रॉखल्या कम के डाख पर्न नियुड कर में रॉषल था ऐ नियुड नी? याई गुना, टेली का प्रोग्राम बना लिया इसने, रोद सुबर दिमाग का दही बना लिए तरी मांकी तो देख, दस दिन में आ बन रूम किचन लेके दिखा हूँ से, अच्छा है, अरे सच भे, मुझे आ बीस लाख मिलने वाले हैं, ए श्री, अगर बैंक ही रूटता है तो कोई बड़ा बैंक लोगे, तो वंद रूम किचन क्यों, थ्री भी एजके भी मिल जाएगा, अच्छा, अरे बावा, तेरी कसम, यार, मुझे पीस लाख मिलने वाले हैं, पागल, तस लाख तो गर पी पड़े, सच में, श्री तो, ही, हे श्री, कौन मतले, मुझे बाद कर ही लिया कि तुम्हें बीस लाख रुपे मिलने वाले हैं, अर तुम्हें इन पैसो की सक ज़रूरत है, और हाँ, तुम शायद ये भूल गए हो कि तुम हमारी इस डील के बारे में किसी को नहीं बता सकते, किसी को मतलब, किसी को नहीं, सोनु को मिले हैं, बाई श्री, सोनु इस वेटिंग फर यू, अब देखते हैं, तुम सोनु को क्या बताते हैं, तुम्हें ये बीस लाख रुपे कहां से मिलने वाले हैं, स्यू तुम्हरो श्री, किस का फोन था? किस का फोन था? आरे, वो, वो, मैम, मैम थी. तुमको बोल नहीं सकता तकी बाद में कॉल करता हूँ, यहां मुझे बीस लाख किती ले लगा कर खुद फोन पर लग गया. श्री, कहां से आरे बीस लाख? क्या, क्या बीस? श्री, तुमझ अभी अभी बोलाना कि बीस लाख मिल रहे तुझे, हां? तो तो क्या उलादमी है ना तो वो अपनी पूरी जाजाद हम गजन में बाटने के बाटने के बाद मेरे इसे कुछ वही बीस लाग खाएंगे तू सच बोल रहा है पागल मैं जूट क्यू बोलूंगा सच क्या रहो मैं अर तभी तो अपन मही ने दस लाग तो भेज भी दी अवे यडे तू इतनी बड़ी गुड न्यूस ऐसे रोंदू थोबने से क्यू दे रहा है का है फोली में पड़े तो चलना अवे जाएंगा ये क्या सुबा है ये क्या हुआ है के जिन्दगी ने ये खुद कहा है के जिन्दगी ने ये खुद कहा है जी ले तू मुझको जी भरके जी ले तू मुझको जी भरके आओ कुद कुदा के मुझक तू हसले तू हसले तू हसले तो सजने लगा है हर लम हा इस जिन्दगी का हर लम हा इस जिन्दगी का जो पल बीते तेरे संग में सारे कहते मुझे तू हसले तू हसले तू हसले तू हसले तू हसले ये कौफी पीने के बाद तुम पर हल किसी बेहोशी चाने लगी क्योंकि अगले बारा घंटों के लिए तुम्हारा होश में ना रहना जरूरी है कर दुम्हारा हुआ कर दिन्दगर ह्टाप्ट झाल झाल यह सब क्या है यह सब क्या है यह सब क्या हो रहा है यह सब क्या कर रहे है अब लोग मुझे नहीं करना है यह सब मुझे नहीं करना, तुम्हें मर जाओगा, अब लोग मुझे मार रहे हो, रन्दाओजी, मुझे आपके पैसे नहीं जी, मुझे नहीं जी, रन्दाओजी, मुझे नहीं करना, रन्दाओजी, मुझे नहीं करना, रन्दाओजी, मैं आपके पैसे दे दूँगा, झाल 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 तो? तुमने मजी धक्का दिया था? बाकी सब लोग आएं अब कैसा लग रहा है आपको? आराम से मेरा सर दर्ज से भट रहा है बताए बाकी लोग का है अंदर चल के कुछ पी लीजे मुझे कुछ नहीं पीना है आपको बहतर लगाए मुझे कहीं नहीं जाना है अरे हमने कहा ना आप अंदर चलिये तो सही आईए अरे छोड़ो मुझे बाकी सब लोग कहा है बता मुझे अरे बताओ ना तो मुझे बताते क्यों नहीं क्योंकि हम बताना नहीं चाहते साथ बजकर पांच मिनिट हुए है मात्र ग्यारा घंटे और पचपन मिनिट यहाँ शान्ती से बैठिये उसके बाद आपको अपने हर प्रश्ण का उतर मिल जाए यहाँ कोई बहुत बड़ा लफला हो रहा है तुम्हें मुझे मार रहें की कोशिश की थी मुझे काम अपने कर रहा है देखिये श्रीमान जी हम आप त्यानोरोथ करते कि आप यहाँ चुपचा पैठ साहिए चुकि आपके बारा घंटे प्रारम हो चुके है और आपके लिए भी यह उचित होगा कि जो हम कह रहे है आप मानना जाए प्यू्ट आपके idé और आपके लिए मरस्ट प्यूट के लिए कि जो प्सको पूल युझे देखिए आपके सोसथ झाल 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 करने के लिए तु वहां से निकला कियो श्री कहां से निकला यार सोनु देख मेर सर अभी दर से फट रहा है तु तु एक काम कर तो भी जाम दो गंटे बाद बले एक तो इडियाट के जैसे यहां गया उपर से उचको बोल तो अपट यहां अभी तो पूलिस वाल हर वक्तिरे लिये बैठे तु पुलिस वाले हर वक्त तु तु निकला यार तु यह तो और यह तु आए निकला यार काई यहां से रिकल आप आपे दो इसा छोटे किढ़ गेरे वो कॉन साब अभे वो सोला नंबर क्षोली वाला किढ़ देखा थुने यही तेखा था साब अपनी चावी के साथ में अब बॉल थे लगा दिने दस लुपी की शिंडी यह बोला था कि बंदूलों को दोड़ा के लेगा और अब आप ही ग पंगाएगा श्रत लगाएगा तू आएप सुनो श्रत मेने उच्पने आप आई मिजाते बंकेट आइसो तो नागा तुलाई आई उज्ञा प्लीज बाई सोनो सोनो आगा आई आई कोड़ी एग विज्ञा पुलिज पुलिजल से बड़ा एक पुलिस सकते में हैं हर मिनिट सर्कार पर लवाव बढ़ने का थारा मैंने तो देखी तू ने ने देखी यह देखकर भी है सारी बेवकुफिया कर रा है श्री तुझे एक बात किती था बस अब जाने बड़ीगी यार सुवेस वे क्या नहीं ड्रामा है ड्रामा ड्रामा मैं करे और तुने जो बस्ती में आकर किया वो क्या था देरी तुझे क्या असरो होती बस्ती में आने कि एक मिनिट मैं कब आया बस्ती मैं अरे तुकल खुद मुझे है लोग करके गए चावी तेरे पास है और तुझे है खिड़की दिखती है जहां से बाहर निकलूगा मैं वही तो मैं सोच रहे हैं कि तुछ नहीं पड़ेगा सून अब यहां बैठ कर कुछ नहीं होने बना है कि तु हलो हलो राजी ए राजीव कहा वर गया था तु अब से फोन ट्राइ कर रहे हु तेरा अरे यार वह श्री ने दिमाग खराब कर रखा था यार यह यह श्री पागल हो गया है तुझे पते है यह सुआ सुआ बस्ती में आ गया था और अब बोल रहा है वापस बाहर लेकिन उसने मुझे बोला कि तुने उसे आटो में इठा के कहीं भेज दी है और वो गोरीविली में है अलो राजीव क्या हुआ यार यह यह फिर भाग गया यह इडिट समझता क्या लो कि बाहर उसके लिए कितना खत्रा है सो सोनु देख तु डर मत तु तु वहीं पर उख मैं आ रहा हूँ राजीव यार प्लीज उजर दिया देख मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है अलो हलो मैं मैं श्रीख जी देखे मैं जानता हूं के तलती मेरी थी मुझे आपकी बात मान लेनी चाहिए थी क्या में भी मिल सक राजीव प्लीज पर मैं पहुच वहाँ आगा हूँ आपर साथ पचे है चीख राजीव मैं क्या करो इस लड़के का ये कुछ समझता क्यों नहीं है और मुंबाई शेहर में पूलिसों से ढूंड रहा है और ये पादाले से खुले आप गूम रहा है रहा है राजीव यार सबसे पहले तो तू टेंचन लेना बन कर मेरी शेरी से बात हुई है और मैंने उसे योगी नगर में मिलने के लिए काया है उसे कुछ नहीं होगा तू तू पागल है के राजीव पूरे बुबाई शेर में उसे पुलिस ढूंड रही है और तू उसे खुले आप मिलने के ल अज़ा पूरे मुझे पताई थो इसे कि मैंने क्या क्या है तू कि अधिए प्रिष्ट कर सकते रुके देखे पिरा ज़ूर्म क्या बेख शरीफ नागरी को रस्ते हैं अधिए शांत अधिए शांत हो जारी है क्या कुछ चिल आते इतना है तर शरी भुब मुझे रस्करें सर मुझे पताई ना मैंने क्या क्या है तेकि सर मैं शरीफ नागरी को सर पताई ना मेरा जुरूब क्या है सर बरबर बर बोलता है ये अरे भाए तू भारत का आम नागरी बोले तो सरकार और मैं सरकारी नौकर जनता का सेवत तरह के जानने का कि क्या जुन किया तू क्या इ अरे बाबा, लेकिन चिलनाने का नहीं रहे, क्या है मेरा कान दुखता है ने रहे? सोरी सर, मुझे बताई ना सर, मैंने किया क्या है सर बताता है, मताता है मैं, जुरूम नमबर एक मुंबई के पुलिस कमिशनर का खून किया तू मैंने रंगे आदो पकड़ा तेरे को, यादा है? कमिशनर का खून? आहा, तू नहीं किया, उसके बाद तू पुलिस कस्टडी से भागा, मेरी कस्टडी से, मेरे को ऐसे गन दिखा के जुरूम नमबर तीन अपने इसादी को टपका है तू नहीं, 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 सर, अरे, आपको गलत पभी हुई है, सर, मैंने किसी को खून नहीं किया, सर, आपको मेरी बाद तू पट गई शाम तक सब ठीक था रात भी गुड़नाइट थी मस्तो के सोया था मैं कि कल से जिन्दगी ब्राइट थी कुई सुभा लग गई जिन्दगी सुला गई ऐसे ऐसे कांड देखे एकी दिल में याद मेरे मेरी पट गई, पट गई क्या रहे? तो हिंदी फिलम नहीं देखता क्या? सुना नहीं कानून के हाद बहुत लंबे होते हैं तू भाग सकता है लेकिन बच नहीं सकता क्या लेकिन दबोज लियाना तेरेको सर में सहीत हैं सरा मुझे कुछ नहीं पता क्या पुखिवा थेरा सारा किछा मायला पुलिस या ठोकता है तरह भाग ठोट एक रहा है वाग वाग फोड़ एकड़े कैने अधर हाड़े यृट यृट चैएए बहने कोकी होगाँ जालु。。 यृट शेल चै झालु यृट चैएएए फार्ट चैएएए जालु ृट चैएएएएए बहन जाएएएएए भाट कै फाखटाटाग भाखटाटाटाट... कै फाखटाटाटाटाल मैं थाल्हाट stesso काहाट.. कै फाखटाटाटाट से उबाटाटा.. यह क्या कर रहा हुआ अभे मरेगा गया चल गई पार अब एले से ही सिंदगी के उबर खाबर रस्ते थे वो कटके पंगों में और तेरे ने मेरे हो गए मात लग गई बैंड बद गई सारी तशा पिकर गई रात में ही जिंदगी की सूरत बंतल गई तो गई प्रफट का ये मेरे हो गई, तो गई हो गया छो ग경 मेरे प्रफट का ये पढ़ गई, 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 पुलिस ने चारो तरफ नाका बंदी कर दी है, अगर आपको ये शातिर मुझरिम कहीं दिखाई दे, तो तुरंत अपने पास की पुलिस स्टेशन में खबर दे, इस मुझरिम का नाम श्रीधर उपात्याय बताया जा रहा है, जो गोरे गाउं के दिंडोशी इलाके में रहता जनता से अनुरोध किया जाता है, कि इसके दिखते हैं पुलिस को सूचना दे, खुद इस मुझरिम के पास जाने की गल्ती ना करे, इसके पास जाना खतरनाक हो सकता है, क्योंकि इंस्पेक्टर का कतल करने से पहले भी ये शातिर मुझरिम दो कतल कर चुका है, ये केस अब भी दिखाई दे, पास के पुलिस सेशन में सूचित करें, ये हो क्या रहा है, बागल हो जाऊंगा, बागल हो जाऊंगा, श्रीया बागेक अगर नहीं ये सोचो, जो हो गया सो हो गया यार, जो हो गया सो हो गया, राजीव मुझ में तीन खून का इल्जाम है, तो बार यह अच्छाना खचाना एक ही दिन में सब अब हालाद बहुत खराब हो गए है देख पुलिस को तुझे अरेस्ट करने के जुरूरत नहीं है अब तुनके पास लाइसेंस है तुझे आन दा स्पार्ट शूट कर देने का वो अपने जाद पाईयों का खून अब अब तुनके लेगे बागी अब ने किसी का खून नहीं किया या रजीव खून उस पाइडर मन का बास पर ने अवलाद भी लेकिया था श्री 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 हमें पता है श्री श्री हमें पता है तुने खून दी किया है I I know you श्री I know you more than myself श्री जे कुछ नहीं तुने किया शुलampa मैं सच कह रहा हून, जूस्टक्स पता ही नहीं है तरह無जे ज बापी कैसे हो मुझत जaps मैं फिर से वही काउनगा कि जो हो गया सो और अब भागे का सोच करना किया श्री, भOOD पिशोर उस पर आला दो शोдел है निकल जाओ मतब यार कहां जाओ मैं और क्यों जाओ मैं जाओ मैं और क्यों जाओ मैं कहीं नहीं जाओगा यार सुनू मैंने कुछ नहीं किया है श्री समझने के कोशिश करो यहां बहुत कातरा है और बस बस दो तीन महीन की बात है श्री देख, मैंने साधर हमें अपने एक फ्रेंड से बात कर लिये वहां तेरे रहने का इंतिजाम हो जाएगा देख में अकेले कहीं नहीं जाओंगा सुप मैं तुझे छोड़ कर कहीं जाने वाला हूं अरे तो कॉट कह रहा है कि मुझे छोड़ना है मुझे बुमाई में नहीं रहना है मुझे तेरे साथ रहना है श्री, मेरे लिए श्री नूचलों बनाए सारी पियाजी में तोरी करना है जो कर ले किसमत निगोडी पिया मुरा जागता मैं कैसे सोरी कैसे सोरी सकी मैं कैसे सोरी पिया मुरा जागता मैं कैसे सोरी मालिक मुरा जागता मैं कैसे सोरी बिन श्रिंगार सज बनठन चली मैं पिया संग चली एरी पिया की गली मैं बिन श्रिंगार सज बनठन चली मैं बनठन चली एरी पिया की गली मैं पिया की गली मैं पिया की असी से ही मैं पिया की असी से ही मैं सज तीरी पिया मुरा जागता मैं कैसे सोरी मालिक मुरा जागता मैं कैसे सोरी हेली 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 है हेली है 客 यह लो, इसका थे, हाँ, सो रुप्या, हुम, वो क्या है न, हमें आपके प्रेम पर अत्यतिक विश्वास था, हमें पता था, आपकी प्रेमिका आपके पास निश्चे ही आएगी, और देखें, आपके प्रेम ने हमें आप तक पहुचाई थे, प्याजी को लाने को यम से लड़ी मैं, आपके बारा हुटे समा पचने मैं, पीस में पचे लेला हुई मैं कभी, लेला हुई मैं कभी हुई शीरी, मलिक मुरा जागता मैं कैसे सोरी, कैसे सोरी सकी मैं कैसे सोरी, कैसे सोरी सकी मैं कैसे सोरी, या मुरा जागता मैं कैसे सोरी, मलिक मुरा जागता मैं कैसे सोरी, कि अटूँ कि अटुछ एक टूच कि अटूँ है तो यो दूट तो है पर तुत यह है तो यह घोर है यसकी तो सबसमझ मेहरा मुझे सोओ हरी यही तो है यही कर रहा है सबकुछ you कुर्स भाइकर मुझे पसाइ जारह रही है इस दुट है कि में पेकस हो रहा हूँ फॉट ठाइका क्या कर रहा है मुझे पताए कि क्या कर रहा है अरे, खड़ी हरी मुझे देख क्या रही मुझे देख क्या रही मुझे लक्सियोसी दूनाई से बांदेगी ने मुझे बीकर मा उप तुम काणनाई तुम कानाई यह तुमे बताना है क्या तुम काना सौनू सोनो तू यहां क्या कर रही इन्हें हम लेकर आए अब आप बताईए आप यह सब क्या हो रही आप पहले दूसरा श्री पैदा हो गया और यह मुर्दे से जिन्दा तुम जिन्दा कैसे हो सकते हो तुम तो कल मर चुके थे क्या बक्वास कर रहे है आप मैं बक्वास कर रहा हूं तुम मुर्दे से जिन्दा होकर मुझसे कह रहे हो कि मैं बक्वास कर रहा हूं आप कहना चाहते है कि कल हमारी हत्या हो चुकी है अरे तुम भी क्या इसकी बातों में आ रहे हो अगर तुम कल मर चुके थे तो सुबे से क्या तुम्हारा भूद गुम्रा वेरे साथ? आप किर्पियाच चुप रहेंगे? कल अर्थात कब? कौन सी दिनांक? रे क्या बेवकूफी वाला सवाल ही है कल मतलब कल? आज 11 तारीक है तो कल दसी होगी ना? ये डुप्लिकेट है तेरे दिमाग की क्या पैंट बजी हुई है? एक तो पहले इस जीते जाकते हैवान को तुने मुर्दा बना दिया अब आज 9 तारीक को तू 11 तारीक बना रहे है हमने कहा ना आप चुप रही है? आप कहना चाहते है कि 10 तारीक को हमारी हत्या हो चुकी है? कैसे? किसने मारा है हमें? कमाले यार तुम्हारा खूल हुआ और तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें किसने मारा है? अरे यह मरा हो तब तो इसे पताओगे इसे किसने मारा है? सुबह से तु मेरी जान के पीछे पड़ा हुआई है अरे वो मर चुका है कल दस तारीक उसकी लाश उसकार में मैंने खुद देखी अरे मेरे भाई कल दस तारीक थी ही नहीं आने वाला कल दस तारीक है क्यार आज नौ तारीक है आप चुप रहेंगे कुछ शड़ ये सही कह रहे है आज नौ तारीक नहीं आज ग्यारा तारीक है हम दो दिन भविश्य में है सुबह नौ तारीख थी और मुझे कॉफी पिला कर इसने धक्का दिया नहीं इसने धक्का नहीं दिया बलकी यह मेरे साथ कूध anar और कूधने के बाद हम नौज से कियरा तारीक में आ गये इसका मतलब है कि मैं सुबह से कियरा तारीक में जीर रहा हूँ हमें किसने मारा अरे अगर यह मुझे पता होता है तो मैं पलिस को नहीं बता दे था तुमने कमिश्णर का खुन किया उसमें मुझे फसा दिया उसके बाद तुमारा खुन हुआ और उसमें मुझे ही फसा दिया देखिये श्रीजी हमें कुछ समझने आ रहा आप कृपिया विस्तार से बताइए क्या हुआ था कैसे हुआ था ठीक है नौ तारीफ बारा घंटे बाद जब शाम को साथ बजे मुझे होश आया तो मैंने देखा कि मैं फार्माउस के टेरे से नीचे किरा हुआ था पर वहाँ पर मिस्टर रंधावा प्रोफेसर, कमिशनर, शीना और तिलक तुम, सबके सब वहाँ थे और सब मुझे देकर बहुत खुश थे लेकिन सबसे स्यादा खुश थे प्रोफेसर तेंक यू श्री, तेंक यू तुमने मेरी छे साल की मैनज सफल कर दी I did it I did it, Mr. रंधावा I am so happy मैं सोच रहा थे कि आखिर मैंने ऐसा क्या कर दी कि सब इतने खुश है और फिर प्रोफेसर ने जो मुझे बताया उसने मेरे होश उड़ा दी तुम दुनिया में एक लौत ऐसे इंसान हो जो टाइम ट्रैवल कर सकता है टाइम ट्रैवल फिल्मों में तुमने इसके कई तरीके देखे होंगे जैसे कि टाइम मशीन जादू से टाइम ट्रैवल या पुराने जमाने से किसे इंसान का नए जमाने में आना लेकिन मैंने मैंने टाइम ट्रैवल पर एक अलग तरीके की रिसर्च की टाइम फिशा यानि की वक्त का टूटना अब ये वक्त कैसे टूटता है, कब टूटता है, ये मैं तुम्हें दिखा दा हूँ प्रिथ्वी, जो 365 दिन में सूरज के चारों और अपनी परिक्रमा करती है और खुद भी उसी जगे पर घूमती रहती है प्रिथ्वी अपना ये चक्कर 24 घटे में पूरा करती है और प्रिथ्वी के आसपास कई पैरलल लेर्स चलती रहती है टाइम भी साथ में चलता है पैरलल हर बग साथ में चलता रहता है और पृत्वी के साथ होने वाली किसी भी बड़ी घटना का आसर टाइम के इस पैरलल लेयर पर भी पड़ता है जैसे कि अर्थक्विक, सुनामी या जलजला इन नाच्रल डिजास्टरस का आसर हमारी दुनिया पर क्या पड़ता है यह हम सभी अच्छी तरह जानते हैं लेकिन जब ये डिजास्टरस को ज्यादा ही बड़े हो जाते हैं तो ना सिर्फ हमारे आसपास की जमीन और विल्लिंगें हिलने लगती हैं बलकि पूरी की पूरी पृत्वी हिल जाती है हलका सा इतना हलका कि किसी को पता ही नहीं चलता कि पृत्वी हिली लेकिन जब पृत्वी हिलती है तो इसके साथ साथ चल रही पैरलल टाइम की लेर भी हिल जाती है हल्का सा crack हो जाती है और तब time jump मारता है यानि कि वक्त ठूपता है यही है time fissure वक्त का ठूटना लेकिन ये वक्त कुछ seconds के लिए ही ठूटता है यानि कि एग, दो या ज्यादा से ज्यादा 3 seconds के लिए लेकिन फिल जब प्रित्वी 24 घंटे का अपना ये चक्कर पूरा करके बापस उस जगे से गुजरती है तो टाइम फिर जंप मारता है और ऐसा बार बार हर 24 घंटे के बाद हर दिन होता रहता है तब ये सेकंड्स का गैप परते बरते इक बड़ा टाइम गैप हो जाता है सेकंड्स मिनिट में बदल जाते हैं, मिनिट्स घंटों में और घंटे दिन में बदल जाते हैं श्री इस दुनिया में ऐसी कई जगे हैं जहां सालों पहले इस तरह के डिजास्टर्स हुएं जैसे कि फ्रांस का ये फेमस बंगलो, मॉंच सेंट मिशेल बहामास का ये छोटा सा आइलन, हार्बर आइलन और इराग का ये अबू ग्रेब प्रिजन और हमारा ये फार्म हाउस साट साल पहले यहां अर्थ्वेक आया था और तब यहां इस फार्म हाउस के टेरेस पर वक्त दो सेकंड के लिए तूट किया था तब से अब तक दो-दो सेकंड जोड़कर 12 घंटे का कैप हो चुका है और अब जब प्रिजवी 365 दिन में अपना चक्कर पूरा करके इस कोने पर से गुजरती है तब इस फार्म हाउस की टेरेस से 12 घंटों के लिए टाइम ट्रैवल किया जा सकता है लेकिन टाइम ट्रैवल सिर्फ वही इंसान कर सकता है जो इस तरह की किसी नाचरल डिजास्टर में पैदा हुआ हो यानि की टाइम फिशर में पैदा हुआ हो इस दुनिया में ऐसे केवल नौ इंसान थे और श्री जब प्रोफिसर ने मुझे अपनी रिसर्च के बारे में बताया तो मुझे लगा कि ये रिसर्च हमें क्राइम रोकने में मदद कर सकते है कहां टेरिस्ट अटाक होने वाला है कहां बॉम ब्लास्ट होने वाला है हम पहले से पता कर सकते हैं रोक सकते हैं उसे श्री जब तक ये एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुल नहीं हो जाता हम सरकार को कुछ नहीं बता सकते हैं और इस एक्स्पेरिमेंट को मैं अकेले अपने बूते पर अंजाम भी नहीं दे सकता था इतनी सारी कंट्रीज में जाना, लैप्स बनवना, रिसर्च करना इस बिग मनी इसलिए मैंने अपने बच्पन के दोस्त जेहराज की मदद लिए श्री, दो दिन बाद हम एर कॉलिंग की एरनेट सर्विस लाँच कर रहे और तुम उसके मुंबई हेड बनाए जाओगे दुनिया की नजर में एर कॉलिंग के रीजिनल हेड लेकिन तुमारा मेन काम होगा कि जब भी प्रोफेसर तुमें बुलाए फ्यूचर में जाना और होने वाली क्राइम्स की रिपोर्ट ले आलो श्री यू आर तुमारी जिंदगी बहुत स्पेशल होने वाली है और इस नई जिंदगी का पहला कदम आज से आठ दिन बाद होगा फ्रांक्स से इस पर हम तीनों के पर्सनल नंबर से लेकिन याद रखने ये जड़े हम लोगों के अलावा किसी को नहीं पते ये खुशी सबसे पहले मैंने सोनू के साथ शेयर कि लेकिन जब मैंने उसे सारी बात बताई मुझ खॉल अरे शोनू बिडिवे में सच करना हूँ दारू पिये तुने हाँ दारू कुझे कडवे नकिदी क्या पिया है और मेरी मा कुछ नहीं पिया है मैंने मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की अरे मैं दुनिया में ऐसा केला इंसान हूँ जिसके पास के बावर है समझ कि तू सूरज है श्री और मैं प्रित्वी और प्रित्वी सूरज की चारो तरफ चकर मार्दा श्री रूप चलिगए श्री रूप चलिगई तू ठीक है शर्ट पढ़कर लेकिन मुझ पर तुझा चाहिाए वदा अरे इस भाटो की पख्यास में अट्छी शर्ट पड़कर वेसे भी पालतूच पहने वाला यह तो अर्मानी पहनने वाला हूं आर्मानी पहनने वाला हूं अच्छा हार नहीं थंक्या ले क्योंकि आप पैसो की परसात होने वाली है लेकिन उसने मेरी बात नहीं मानी बस रात के साड़े बारा बजने वाले आई को बोला है क्या नू के याऊं अब इससे जादा देर हुई ना तो तीरे फीचर ट्र का पता नहीं आई हम तोनों की फीचर की बाट लगा देगी अगर तुम फ्यूचर ट्रावल सिर्फ उनके लिए करते हो तो कौन सा स्टाक उपर, कौन सा नीचे इटल बी लाइक दिस लेकिन मैम आपको लगता है कि प्रोफेसर साब और कमिशनर हमारी इस बात के लिए मानेंगे श्री तुम ने सुबे से न्यूस नहीं देखी और इसके बाद शीना ने जो न्यूस मुझे दिखाई उसने मेरे होश उड़ा दिये ये बंगनू भावा रिसर्च सेंटर के पूर्व साइंटिस्ट प्रोफेसर कृष्नकांद देसाई का था प्रोफेसर साब अभी तक कोई पता नहीं रख पाया है बहुत अच्छे इंसान है लेकिन आधे घंटे में वो भी हैसे थे होने वाले है देखो दुनिया में इसे तीन लोग जानते हैं कि तुम फ्यूचर ट्रैवल कर सकते हो प्रोफेसर जो मर चुके हैं कमिश्टर जो मरने वाले हैं और रंधावा जिनके लिए तुम्हें काम करना है नहीं देखे मुझे कोई काम नहीं करना आप लोगों ने तुप प्रोफेसर को हमने नहीं रंधावा ने मेरा काम सिफ उनका ओफर तुम तक पहुँचाना था तब मुझे पता चला कि शीना भी मेरी तरह फाथी हुई थी शीना ने मुझे बचने का एक रास्ता दिखाया एक इंसान है जो शायद तुम्हारी मदद कर सके कमिश्टर लेकिन अफसो उसाधे घंटे में वो भी अगर तुम उन्हें बचा सको तो शायद शीना की बातों ने मेरे दिमाग की बैंड बचा दी थी मैंने कविश्टर साब को फोन किया शीना कहे या तुम मैं इस बात को मानने को तयार ही नहीं हूँ सर तोस्ती पे विश्वास ठीक है परांद विश्वास में शुप्रभाद श्रीमान तुम तुम या क्या कर रहा हूँ जि वो रंधावाजी ने एक संदेश बेजा है सर मैंने आपसे कातना रंधावाजी को पता चल क्या कि मैं हम से मिले हैं और असलिए उन्हें श्री रिलाक्स सर रिलाक्स एक बात का ध्यान रखना अगर इसे जरा सा भी नुक्सान पहुचाया ना इन्हें हम कोई शती नहीं पहुचा सकते शती तो आपको होगी और मैंने देखते ही देखते है उसने कमिशन साब को कूली मार दी ये ये तुमने क्या क्या हमने नहीं आपने। कोई हिलेगा नहीं जोच इधर है उधरी शायव साहभ साहभ करें पंडर बॉडला कोन ते लिए रहे है इससे सहर इससे कमिशन साब को खूटके मैं तो यह पर कमिश्ट साब को बचाने आए ये बाबा एले बंदुक नीचे रख रहे करें में दूसरे के हाथ में बंदूग दे के फटके esti मेरी बंदूग नीचे होता हाथ उ पर अब है अब तुम दोनों चलो मेरे साथ चोकी में हां वहां बैटके आराम से डिसाइड करते हैं किसने बंदूग चलाया किसने बंदूग भैंका लेकिन प्तिलक वहां फसने नहीं फसाने आये था पूरी लाइफ मेरी इतनी कभी ने पटे है जितनी उन दो मिनिट पटे है अब देख इसमें मेरा कोई गलती नहीं है तेरा आदमी तेरे को लटका के भाग गया अब सारा का सारा बिल तेरे नाम पे भटेगा बेच साले को नसीब बहुत अच्छा रहती रह बहुत अच्छा मुझे तुम्हारे दोस्त, राजीव ने तुम्हारा केस दिया थाइंक्यू वरी मच्छ सर मैं सच क्यारो मैंने कुछ नहीं किया सर देपशरी एक बात मैं तुम्हें साफ-साफ बता देना चाहता हूँ ये ओपनेंट शट केस है मुंबई के पुलिस कमिशनर का मर्डर हुआ है सर मैंने कुछ नहीं किया सर इसमें तुम्हें भसाये जा रहा है सर शिरी इस इल्जाम से तुम्हें मैं तो क्या कोई भी नहीं बचा सकता है कानून से बचने का एक रास्ता है तुम यहां से मुंबई से दूर भाग जाओ मुंबई से भाग जाओ कैसे सर यहां तो यह लोग मुझे सुनू तक को को नहीं मिले दे रहे मैं यह से बाहर कैसे निकलूगा राजीव तुमारी गल्फरेंड के साथ हाईवे नमबर चार पर तुमारा इंतिजार कर रहा है और मेरे कोट की लेफ्ट साइड में एक गान है आगे बताना साथ वेडा खाला कर दो अगे बताना वर रहा है इसको उड़ा हमाँ आगा यह जीव काट रहे जीव काट यह काट यह काट हेलो श्री यू इडिट यह क्या क्या तुमने मैंने हाँ अरे कमिश्णर का खूल तो बेले क्या है आप लोगों ने बुझे हाँ पर शट आप श्री मैं खुद आई थी वहाँ अपनी लाइफ अपना जॉब खत्रे में डालके और तुम तुम्हे कुछ भी समझ में नहीं आता तुम्हे इतना भी समझ में नहीं आया कि राजीव को कैसे पता चला कि तुम पुलिस कस्टडी में हो श्री वो एडविकेट रंधावा का आद भी था अब तुम पर सिफ कमिश्टर के कतल का इल्जाम नहीं पुलिस कस्टडी से भागने का इल्जाम भी है और तुम किसी की भी गाड़ी में बैठने से पहले एक बार उसे देखते भी नहीं यह क्या यह क्या कह रही है पीछे देखो अब श्री अब यू लिस्सन टुबी श्री तुम अपनी मर्जी से कुछ नहीं करोगे तुम जल से जल मुझसे आके मिलो क्योंकि अब तुम पर एक नहीं दो दो कतल के इज़ाम आ चुके है मैं जानती हूँ इस रंधावा से कैसे ने पटना है अलो श्री अब अब श्री और उसके बाद मैंने सीधे सोनू को फोन किया क्योंकि सोनू के अलवा में और किसी पर ट्रस्ट करें नहीं सकता था और सोनू ने मेरे रहने का इंतजाम जम्ना नगर में उसके एक दोसके खर कर दिया कल रात में वहीरा और जैसे इस सुवे उठकर न्यूज देखी तो हर न्यूज चैनल पर तेलग और कमिशनर के खून का अलजाम मुझ पर लग चुका था आप पर तो मात्र हत्या का आरोप है और हम तो और हमें तो ये भी नहीं बता कि हमारी हत्या कैसे हुई और किस ने करी देखिये श्री जी हमें नहीं पता कि इन्होंने जो पता है वो होगा या नहीं कि तो पुना नौ तारिक में पहुंचने के बाद हम आपको से योग देगे कि दुपनन और तारिक में पहुंचने के लिए हमें श्रीग निकलना होगा चुकि बारा घंटे समाब थोने में अब कुछी शनबा की है कि दुपने के लिए हमें एिलो, दो के लिए हमें श्रीग के लिए हमें आ loा, य। इर चाहिए! कि ङृव presents all the verder का Casey सब्सक्राइबने! श्री, श्री, थैंक यू, श्री, तुमने मेरी छह साल की महनत सब्फल कर दी, I am so happy. तुम दुनिया में एक लोग तैसे इंसाम तो ताइम चावल कर देता, ताइम चावल? फावल! लिकीन जब डिटी है, तो इसके सात उचल रही तेल लियर की लेर भी स्झावल तिं ताइम दाय श्राम को नेकिन ये वर्फ़े स्थोम ने कुछेमिये ही पडम लिए लारभे स्थोमिये दशाए है? मुगल, दारू बिया तोने, हाँ, दारू तो तुषे कडवी लगती थी, बियर, शोनु, यार, बिलीव मी, मैंने कुछ नही पिया है, और मैं साज क्या रहा हूँ कि मैं टाइम ट्रावल कर सकता हूँ, मैं दुनिया मैं सब, नही यार मुझे पता तुमेरी बात का यकिन नह करेंगी, मैं यह बेवगूफ हूँ, जो तुझे संजाने की कोशिश कर रहा हूँ, तु नहीं मानेगी, तु तब मानेगी जब मैं बुरी तरह से फस जाओंगा, एक मिलिट, I can prove it, I can prove it, future वाले श्री के हिसाब से, अभी लाइट चाहेगी, सुनु, लाइट चाहेगी, मैं जा रही हूँ, सुनु, मेरी बात मान, सुनु, लाइट जाएगी, सुनु, लाइट जाएगी, सुनु, देखा, मैंने का था ना, मैं, तु ठीक है, हाँ, क्या हुआ, तेरी स्फालतू की बखवास में अच्छी शर्ट भट गई, हट, यह शर्ट तो फट नहीं थी सुन कोइंसिडेंस था, और हमारे यहां तो लाइट आती जाती है, यार, कोइंसिडेंस नहीं था, सुनु, मेरी बात के यकेन कर, यार मैं फ्यूचर जा सकता हूँ, मैं साच कह रहा हूं, सुनु, तेरा नहीं पता, श्री, लेकर अब मैं जा रही हूँ, रात की साड़े बारा बजने वाले, आई को बोला, क्यानू के यहां, अब इससे दादा देर हूँ, तो आपके फीचर ट्रिप का पता नहीं, आई हम दोरा के फीचर के वाज लगा देगी, समझे, बाई, सुनू, तो, मिस्टर फीचर मैं, बताईए, दर्वाजे पर कौन होगा, जाना यार, खो नौ का आरम हो चुका है, पचास लाख रुपे, जो हमें रंधावा जीनी दिया है, कल प्राता काल साड़े ग्यारा बजे, मुख्य पुलिस आयुकत की हत्या करने के लिए, यार, श्री, ये सब क्या हो रहा है, अरे सोनू, तु जब भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सोन अगली मृत्यू हमारी होगे, हाँ तलक, लेकिन अगली मृत्यू होगे, देखो तलक, तुम्हारी मौत कमिश्णर के बाद है, लेकिन कमिश्णर से पहले प्रोफेसर के घर प्लास्ट होगा, अगर हम प्रोफेसर के घर का प्लास्ट रोकते ना, तलक, हम फ्यूचर को चें उनकी मौत रोकनी है, समझे, देर किस बात किये, चलिए, अभी चलते है, या श्री, सर, सबसे पहले आप अपने घर से बाहर नहीं कहले है, क्या, आपकी जान को खत्रा है, सर, आपके घर में ब्लास्ट होने वाला, आप प्लीज वहां से निकले, पाहर निकले, सर, ब्लास्ट? काम डाऊ, श्री, तु मुझे डीटेल में बताओ क्या बात है, सर, देखिया भी वक्त नहीं है, सर, प्लीज ट्रस्ट में, आपके घर प्लास्ट होने वाला है, सर, आप प्लीज वहां से निकले, किसी भी तरह भी, सर, मैं आपको, इनॉबिट के सिगनल मिलता हूँ, ओके, एके, एके, मैं वे वेडिन का झालता हूँ, रिट, पॉनी कल्दा है स्रीजी आप उने फोन करके देखिये ना वो घर से निकले की नहीं तिलाक तुम्हारी तरह उने भी अपनी जान उतनी ही प्यारी है वो तो उसी वक्त निकल गयोंगे दो बजने मलें अब तक तो घर से काफी दूर पहुच के होंगे अब तो हज़े मेरे बाप प्रोफेसर बजगे तुम भी बच्चा वे दो बच्च गया है प्रोफेसर जीवित है सुरक्षित है अब तक पता नहीं लग पाया है और फिल्हाल पुलिस का कोई भी अधिकारी मुझे पहले ही पता था हम प्यूचर चाहे थोड़ा बाद चेंज कर भी ले लेकिन मौत नहीं डल सकती सही कह आपने किन्तु हम अपनी मृत्यू को अपने निगट नहीं आने देगे हमें शायद ये नहीं पता कि हमारी हत्या कैसे होगी कौन करेगा किन्तु हमें ये तो ग्यात है ना कि हमारी हत्या की आग्या रंधावाजी ही देंगे अगर रंधावा जी इस दुनिया से परस्थान कर जाए तो नहीं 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 तेलक कमिशनर साब को तुमने मारा था मत मारना नहीं मारोगे तो उनकी मौट डल जाएगी देखो, फ्यूचर अब भी चेंज हो सकता है इक काम करो तुम अंतर जाओ, अंतर जाओ सुमा तु भी अंतर जली, जली, जली कार जा नमस्ते आउंटी तेरा नमस्ते गया तेल ले ने काय हो जिए जादा यदाबनके पेडा खाने की कोशिश मत कोर राद बर का रखड ने गए ते तुम लोग? कौन? आँटी, मेरी तुन हाइट की शेफ्टी और सौनू सौनू ने कहा के वो तो अनू के आ गई है ज्यादा शाना मत बना मेरे साथ हलो हलो हलो, हलो आई, कुटे हैस तु? तु कुटे हैस? राद़ कुटे हैस अगले यह? अगा, में तुला, सांगितलानो, अचानो खड़े चाल्ले मड़न अथा किती जलामी अचारवाज भायारूब है कुटे हैस तु? हाँ पोचले तु अगा, मी ते बीरे ड़ाना लगीली दी तुना चंपांटी कुण चाविग है अन्दरवाज खोला है मियते हाँ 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 पटकन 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 जड़ जादा टुकुर टुकुर मत देख मुझे समझ में आरा है तेरा और उसका नाठक मेरे साथ जादा चालूगिरी मत किया करो तुम लोग कहीं सुन मुझे आई से पहले वहां पहुशना होगा ठीक है तु कहीं भी जा रहा है मुझे जगे और सारा प्लानें समस्कर के चाला है और कोई रिस्क नहीं कुछ नहीं होगा टेक कियर अब क्या करना है कमिश्टार श्री जी हमें भे लग रहा है तुम्हें डरने की कोई ज़रोद नहीं है तुम्हारी मौत तुम्हारे हाथ में तुम कमिश्टार को मारोगे नहीं है वो जिन्दा तुम भी जिन्दा श्रीना हलो गुड मौनिंग श्री हमारी पहली डील के बाखी के दस लाग श्री में मैं अभी आनी बाऊंगा मैं मैं आपको थोड़ी दिर बात फोन करता हूँ वाई मैं मैं чानता हूँगा अभी मैं अब फिचर से हो आएं और हो जोरी नहीं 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 दोंimon जी हां मैं, अब सब की बात अगे फिचर जनने के बाद भी मैं प्रफेसर साइब को बचानी ओआ या लगा लेकि मैं कमे सर्थ आपको मरने नहीं दूगा देखो श्री अगर तुम फ्यूचर देखी चुके हो तो ये भी देख चुके होगे की I'm with you Whenever you need my help I'm always with you तुम लोग अपना ख्याल रखो and if you need any help just call me, okay? ची मैं, bye श्री तिलक कहे या तुम मैं ये बात मानने को तयार नहीं हूँ I don't know, Professor को किसने मारा है लेकिन लेकिन जहराज, no way सर देखिए श्रीमान, हमारा आपके रंधावाजी पर विश्वास या अविश्वास से कोई सम्बन ने हम मात्रे इतना जानते हैं कि आपकी मृत्यू से हमारी मृत्यू जुड़ी हुई है ची, सर और आपकी मृत्यू के लिए रंधावाजी ने हमें ये पचास लाख रुपे दिये किन्तु हम तिलक, आपको मारेंगे ही नहीं क्योंकि आपकी मृत्यूं के पश्चात ही हमारी मृत्यूं है को ही लेगा नहीं जो इधार है उधारीच गनपत तुम तुम यहां कैसे वो साइब हमको ख़बर मिला था कि आप रटेक होने वाला है इसलिए मैं आपको बचाने ने ऐसा कुछ नहीं है तुम जा सकते हो ठीक है साइब ये तलारे और सुनो ये गन और पैसे अपनी कस्टडी में ले लो इलीगल है हो साइब और शाम को मुझे आफि ये ख़बर कभी गलत नहीं होती है मैंने कुछ नहीं किया रहे मैं तो रॉनर है रे गेम तो तू बजाया ये पकड़ ये नहीं दादा शान पटी नहीं हाँ चल चल उठा उठा मेरे भाई चल चल अब तेरी उंगलों के निशना आगे ना अब रख दे काम हो गया तेरा रख रख हाँ चल अभी हम लोग जाते हैं चौकी पे और वहां जाके डिसाइड करते हैं कि किस के उपर मेरे साप के मुर्डर का इल्जाम लगाने का है और किस के उपर मेरे आदमियों का हाँ ते लंबू तु लागा इस सेपरेट इंविटेशन पाट हुगा हाँ चल एक छोटा तुम पसगे रहे तुम लोग हाँ हाँ हाथ पीछे गले के पीछे और तु चल आप मला पंड़ तुम पढ़ना अर्थू तुम अ कि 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 तु किदर जा रहे हैं अब देख इसमें मेरा कोई गलती नहीं है तेरा वो साथी तुझे लटका के भाग गया अब सारा बिल तेरे नाम भी फटेगा हाँ तुम लोग ने सुना नहीं के कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं फिर भी तुमने कानून के आद बान दिये हाँ चल तुला एक मस्त ओफर देतो हैं तु मेरे को छोड़ मैं तेरे को छोड़ते हैं फिर तु अपनी छावी को लेके भाग जा और ये जो पचास लाग है ना उसमें से दस लाग तेरे क्या बलते हैं सेर आप भी मतलब इन सीरिस टाइप में कैसे बजाग करते हैं सेर मतलब पचास लाग का बैग हमारे पास है आप बंदे हुए हैं तो फिर हम आपको चालिस लाग क्यों दे हमें भागने के लिए आपको खोलने की क्या जरूर है वैसे भी इंस्पेक्टर कमिशनर के खोन का अर्जाम सर्फ तुम मुझ बढ़ा सकते हो और जब तक तुम यह बंदेवे हो तुम किसी को भी कहां से बता चलेगा कि कमिशनर के खोन के वक्त मैं वापे गया भी था जब तक तुम यह आपे होना मैं आज़ात हू पूरे मुंबई शहर में काफी तना फैल गया है एक अग्या जगा पर मिली मुंबई के पुलिस कमिशनर की लाज ने राज्य की कानून ववस्ता पर सवाल्या निशान खड़ा कर दिया है पुलिस आप तक यह नहीं पता कर पा रही है कि कमिशनर वहां कैसे पहुचे और उनके कतले के पीछे किस का हाथ है पूरे शहर में रेड एलर्ट जारी कर दिया गया है अच्छा भी लग रहा है आखिर अपनी मौत की ख़बर देखना कितनों को नसीब होता है यह केस अब मुंबई पुनेरी की चत्पर बनाया है जाखा चलना पुलिस का कोई भी अधिकारी इस पिसार में कोई भी कमिशने के लिए तयार नहीं है हलो जी हम तिलक बोल रहे है हाँ तिलक वो हम श्री जी से संपर करने की कोशिश कर रहे थे अगर वो आपके साथ है तो क्या हम उनसे बात कर सकते हैं नई वो अभी मेरे साथ नहीं है आप एक काम कीजे आप एक एड्रेस लिख लीजे हम वहाँ पर आपसे मिलते हैं ठीक है पूरे मुंबई शेहर में काफी तनाव पहल गया है एक अग्याज जगा पर मिली मुंबई के पुलिस कमिशनर की लाश ने राज्य की कानूं विवस्था पर सवाल या निशान खड़ा कर दिया है पुलिस अब तक ये नहीं पता कर पा रही है कि कमिशनर वहाँ कैसे पहुँचे और उनके कतल के पीछे का हाथ है न्यूज देखी हाँ सभी चैनल पर वही न्यूज आ रही है तू तो बेबस होते होते रह गया नाश्ता लाई गया नहीं तेरे भागने का सामान देख श्रीप ये लफड़ा बढ़ने वाला है कमिश्टर के खून के बाद भी तू रंधावा के हाथ नहीं पहुचा वो चुपने ही बैठेगा इसलिए तू पड़ाज सु निकल जा ये मैं मतलब हम जा रहे हैं हाँ बाबू हम ही जा रहे हैं बस अभी तू निकल जा मैं एक दो दिन में यहाँ पर सब सेट करके आती हूँ ये ले ये सरदार का केटब पहन और निकल अब इतना क्या देख रहा है ये मैं पहले भी पहन चुका हूँ फ्यूचर में इंस्पेक्टर गनपत के खून के बाद तुने और राजीवन मजे यह केटब पहना कर मॉंबल से क्या हूँआ इंस्पेक्टर कनपत का खून फ्यूचर में 11 तरह को 11.30 बजे हुआ था इंस्पेक्टर कनपत तो राजीव के साथ है राजीव को फोन कर फोन कर चली चली फोन कर यार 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 क्यारब आच वाए हमारे पास भी वक्त है चली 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 नहीं लग रहा है शिट यार तिलक तूम इंस्फेक्टर कनपत ये जा चुक है जब हम यहां थो ये राजीव यह राजीव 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 यह एंके लावा कोई नहीं है हम अर जगा देख चुक है हम जब पहुँछे थो ये इसी अवस्था में थी लेकिन तुम ही है कैसे है जी वो कल मैं बताना भूल गई इसका कॉल आया था सुबह शमा कीजेगा श्री जी वो हम आपको अखेरे छोड़ कर भाग गए थे वो हम भेभीत हो गए थे कि कहिए हम पर कोई जूटा आरोप न लगा दे तुम अब तक जिन्दा कैसे हो फ्यूचर के हिसाब से तौब तक तुम मर चुके अब तलग फ्यूचर के हिसाब से दस तारीक को सबसे पहले प्रोफेसर मरते है उसके बाद कमिश्टर और उसके बाद उस कार में तुम्हारी लाश थी और अगले दिन इंस्पेक्टर का अंपक का मॉर्डर हुआ अगर सब टाइम पे मर रहे है तो तुम क्यों नहीं तलग इसका मतलब है कि तुम फ्यूचर में मरे नहीं थे मरने की एक्टिंग कर रहे थे मतलब मतलब यह सुनों कि यह जानता था कि यह फ्यूचर में मरा नहीं था और यह अब भी नहीं मरेगा इसलिए कमिश्टर के खून के बाद यह वहाँ से भाग गया कि उनके खून में यह मुझे भसा सके सब समझ मेर मुझे यह सब अब तक रंधवा के लिए काम कर रहे इसने अभी तुम्हें अंदर जाने से रोका ना पकार राजी बंदर है राजी बंदर है राजीव नट बाद श्री नट बाद अट ओल इतनी प्रोब्लम्स होने के बावजूत तुम्हारा दिमाग काफी तेज चलता है तुमने अभी जो भी कहा वो काफी हद तक सही था सिर्फ एक बात गलत थी हम रंधावा के लिए काम नहीं करते वो तो खुद काफी टेंशन में है कि प्रोफेसर और कमिशनर को किस ने मारा इसका मतलब है कि यह से बात? सिंपल सी बात है श्री प्रोफेसर, कमिशनर और अंधावा तुम्हारी स्पेशल पावर को फालतू चीज उमें वेस्ट कर रहे है श्री, स्पेशल पावर होने का मतलब है खुद को पाफुल बनाना जो तुम मुझे बनाओगे शीना जैस्वार तुम मेरे लिए फ्यूचर ट्रावल करोगे कौंसी कंपनी उपर, कौंसी नीचे इट विल बी लाइक तिस तिलाट ने तु फ्यूचर से आते ही बता दिया था कि तुमने सब देख लिया है इसलिए प्लान थोड़ा चेंज करना पड़ा पॉम प्रोफेसर के घर के बजाए गाड़ी में रखना पड़ा और ब्लास तुम्हारे सामने ही तिलाट ने किया था उस कमिश्णर के कतल के लिए तिलाट की बजाए इस स्टुपिट को बुला के बहुत पड़ी कलती होगी ओके, here's the new plan काल, Air Calling Mumbai की एरनेट सर्विस लाँच होने जारी है सारी मीडिया उसे कवर कर रही हो सारी न्यूस चैनल वहाँ होगे उन सब के सामने तुम्हें रंधावा को गोली मारनी होगी उसके बाद तुम गन पॉइंट पे मुझे वहां से लेके जाओगे और मैं तुम्हें इंलिया से लेके जाओगी सिंपल आपको ऐसा लगता है कि आप ये सब कहींगी और मैं कर दूँगा नहीं अगली गोली कहां चलेगी ये पताने के जरूरत है सो तुमॉरो रंधावा ये लेके तूआब के जरूरता है में जर इंलिया से लेके जाओगो जरुम। झाल टेल रेखने जैसरे एज़ आंगे तेली समय अगार यह अपनी के वे ज़िए अगाना में दो कहले हुआ ऑब चाहिए आपना यह प्रिश्टों के इसे अगार कर दो विए अगार की अगार के श्रीओडाओ अगार कि अगार्या अगार इस नस्टार को अगारा है अगार्या सब्सक्राइब आइनो, आइनो शीना ने मुझे बताया कि कमिशनर और प्रोफिसर की मौत के बाद तुम काफी डर गए थे खेर, अच्छा किया कि तुमने शीना को फोन कर लिया नो डॉंट वरी बस एक बारी लॉंच हो जाए तो आई विल डिग इंटो Yes, Sir मैने कल से ही चार बोड़ी गार्ड शी के साथ रखती है जो हर वक्त शी के साथ होंगे So, be ready for the presentation तुम्हे पता है ना कि तुम्हे क्या करना है Yes, Sir I have explained everything to Shree क्या करना है कैसे करना है Good, then let's start Sure Sheena Good morning ladies and gentlemen And welcome Welcome to the future We have all assembled here today to witness the carrying forward of Indian technology into the future And that future is called AirNet High-speed internet, Wi-Fi, 3G Everything has become a part of a common man's everyday life So, what is that special factor that makes AirNet uncommon? To answer this question, may I call upon Managing Director, Air Colleague, Mr. Chairaj Randhawa Thank you Sheena And thank you all very much for being here To share this proud moment with us and if it is the end of speech And if you will be the end of speech You will be the end of speech You will be the end of speech To understand the following the acknowledging of speech लिए निए लिए याफ लिए लिए और दोनोग और उप्लोग 50 MB देट तेंग्वें और फिर्टी सेंग्स भी वीट जाँ लड़ारो दो जब वो टौने तो जड़ारो व्होंग झाल झाल आपने तिलक को भी? अबिसली, श्री, तिलक आखरी इंसान था, जो तुम्हारी पावर के बारे में जानता था, और अब, मैं, सिर्फ मैं, मैं, आप शायद भूल गई, अगर मैं फ्यूचर देख सकता हूं, तो मैं फ्यूचर बदल भी सकता हूं, मतलब? इतना जोर मट डाले दिमाग पर, अब फेले बहुत दिमाग चला चुकी, अगर बचा कुछा भी खत्म हो गया ना, तो जेल की जगे सीधे पागल खाने जाना पड़ेगा, इसका मतलब तुम, पहले से? बहुत पहले से, आपको तो बहुत पहले ही पगड़ चुका था मैं, क्या कहा था आपने, कहा हो तुम लोग? कहा हो तुम लोग, तुम लोग अपना ख्याल रखो, आपको कैसे बता चला कि तिलक मेरे साथ है और मैं अकेला नहीं हूँ? शक तो उस वक्त मुझे दिलक पे भी हुआ था, लेकिन फ्यूचर में दिलक अपनी मौत देख रहा था, इसलिए मुझे उस पे थोड़ा सा डाउट था, लेकिन आप पर मुझे बुरा यकीन हो गया, और फिर मैंने ध्यान दिया, कि फ्यूचर में कमिशनर के पास जाने के आप ही ने मुझे उकसा है था, फ्यूचर में मेरी जेल से भागता ही, आपको बता चल गया, मैं जेल से भागा हूँ, कौन सी कार मैं भागा हूँ, और अब आपके इसलिए जानने के बाद में और कोई चांस नहीं लेना चाता, इसलिए मैंने सोनु को सब कुछ SMS करके बता कमिशनर साब को इंफॉर्म करें कि उनकी जान को खत्रा है और वो अपनी सेफटी रखे, लेकिन आप भी कम नहीं, आपने इस बार गोली तिलक से ना चल वागे, इंस्पेक्टर साब से चल वाई, अफसोस, इस बार हम आपसे एक कदम आगे थे, और कमिशनर साब बच गए अरेश तो हम तुम्हें उसी वक्त कर सकते थे शीना, लेकिन श्री को लगा कि तुम ये सब रंधावा के लिए कर रही हो, लेकिन मुझे शक था कि तुम रंधावा को भी धोका दे रही हो और तलक का शक भी कंफर्म करना था, जो अगले ही दिन उसे जिन्दा दे कर अपने आप क्लियर हो गया लेकिन इस सब में सोनू और राजीव आपके कबसे में आगे और जब तक कमिशनर साब उन्हें आपके कबसे से छुड़वा नहीं लेते हैं, मुझे इस सब नाटक करना पड़ा और बाइदो वे, वो दोनों भी सेफ हैं, राइट सर्थ? राइट, उन दोनों को भी छुड़वा लिया गया यूनों, शीना, दुन्या में सबसे मुश्किल काम क्या है, जैराज रंदावा को दोका देना नहीं, जैराज रंदावा को दोका देकर उससे बच जाना चाहिए, आपका फ्यूचर आपका इंतजार करना है थैंकियो श्री, आज तुम्हारी पाहर ने मेरी और कमिशनर की जान बचाहिए तो टेल मी श्री, तुमने अपने फ्यूचर के बारे में क्या सोचा है अब सोचना क्या है सर, अब तो देख के याद हो अब सोचना क्या है जोया था मैं, कि कल से जंदगी बाइट थी, होई सुभा लाग गई, संदगी सुला गई जोई सुभा लाग गई, संदगी सुला गई ऐसे ऐसे कांड देखे, एकी दिन में याद मेरे देखे, पड़ गई पड़ गई पड़ गई पड़ गई है सब भड़के, हर मिनट में मिल रहे है नए नए फटके, लटक गई, लटक गई, लाइफ पटली से सटक गई, हाथ धो के सारी दुनिया पीछे ही पड़ गई साम तक सब ठीक था, आद भी कुट नाइट, मस्थोगे सोया था मैं की गल से, सिंदगी प्राइट थे हुई सुभा लाग गई, सिंदगी सु लाग गई आसे आसे कांग देखे, एकी दिल में यार मेरे